हेलो my dear student, आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन है हमारे यूट्यूब चैनल में, जो समर्पित है बारहवीं क्लास और साथ में JET और CUET की तैयारी के लिए। तो प्यारे विद्यार्थियों, सबसे पहले तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, क्लियर है? तो देखिए, आज के इस सेशन में हम देखने जा रहे हैं कि द्राम जो है द्राही और द्राम अद्राही, जिसे हम क्या कहेंगे भाई, द्राम द्राही को हम कहते हैं द्राम पॉजिटिव। क्या है? द्राम पॉजिटिव कहते हैं, और द्राम अद्राही को कहते हैं Gram नेगेटिव, यानी कि जी नेगेटिव से डिनोट करते हैं। इन दोनों में जीवाणुओं में अंतर की बात करेंगे, ये ध्यान रखें। तो सबसे पहले लिख लेते हैं भाई कि इनमें क्या क्या अंतर है। सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे द्राम पॉजिटिव जीवाणु, है ना, द्राम पॉजिटिव और द्राम Gram नेगेटिव, क्लियर है? बस ऐसे आप लिख लो, द्राम पॉजिटिव और Gram नेगेटिव, यानी कि द्राम द्राही और ग्राम अग्राही, क्लियर है? ये ध्यान रखें। सबसे पहला तो सबसे पहला पॉइंट तो इसमें ये निकल के आता है कि जो ग्राम पॉजिटिव होते हैं इनकी कोष्ठा भित्ति क्या होती है, मोटी होती है। पहला पॉइंट तो यही है कि ग्राम पॉजिटिव की जो कोष्ठा भित्ति होती है, यानी कि जो सेल वॉल होती है वो क्या होती है, मोटी। कोष्ठा भित्ति क्या होती है, इनकी मोटी होती है, और इनकी जो कोष्ठा भित्ति होती है वो होती है पतली। ठीक है, पहला पॉइंट क्या है, कोष्ठा भित्ति इनकी मोटी और इनकी पतली होती है। क्लियर है, पहला पॉइंट हो गया आपके, क्लियर है भाई। चलिए दूसरा, इनकी कोष्ठा भित्ति एक स्तरीय यानी कि सिंगल लेयर्ड होती है, तो यहां पर लिख सकते हैं कोष्ठा भित्ति, कोष्ठा भित्ति एक स्तरीय या हम कह सकते हैं सिंगल लेयर्ड, सिंगल लेयर्ड होती है, है ना। कोष्ठा भित्ति क्या होती है, एकल स्तरीय होती है। और यहाँ पर जो है ग्राम नेगेटिव में जो कोष्ठा भित्ति होती है, Gram नेगेटिव में जो कोष्ठा भित्ति होती है द्विस्तरीय होती है। कैसी होती है, द्विस्तरीय, यानी कि इंग्लिश में क्या कहेंगे, डबल्ड लेयर होती है, ये आपको ध्यान रखना है। तीसरी भाई इधर क्या हो गया, कोष्ठा भित्ति मोटी हो गई और मोटी होती है और एक स्तरीय होती है। यहाँ पर जो है पतली है और द्विस्तरीय है। क्लियर है भाई यहाँ तक। कोष्ठा भित्ति में जो है यहाँ पर जो पेप्टिडोग्लाइकेन, क्योंकि कोष्ठा भित्ति किससे बनी है, पेप्टिडोग्लाइकेन और म्यूरिन, तो पेप्टिडोग्लाइकेन और म्यूरिन की जो मात्रा है वो यहाँ पर अधिक होती है और यहाँ पर जो है कम होती है। क्लियर है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कोष्ठा भित्ति में कोशिका भित्ति में पेप्टिडो पेप्टिडोग्लाइकेन, कोशिका भित्ति में पेप्टिडोग्लाइकेन या म्यूरिन म्यूरिन अधिक, पेप्टिडोग्लाइकेन कोशिका भित्ति में पेप्टिडोग्लाइकेन और म्यूरिन क्या होते हैं, अधिक होते हैं। और अधिक कितना, 40 से 90 प्रतिशत, 40 से 90 प्रतिशत जो है Gram पॉजिटिव में। उसके बाद आ जाइए Gram नेगेटिव, Gram नेगेटिव में जो है कम है ना, कम होते हैं। और कितने होते हैं, लगभग एट से दस, एट से दस प्रतिशत। क्या कम होते हैं, कोशिका भित्ति में पेप्टिडोग्लाइकेन और म्यूरिन, है ना, ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद जो Gram पॉजिटिव होते हैं इनमें एक अम्ल होता है टीकोइक, टीकोइक अम्ल, टीकोइक अम्ल जो है यहाँ पर उपस्थित, ये भी याद रखना है। जो Gram पॉजिटिव होते हैं इनमें टीकोइक अम्ल जो है उपस्थित होता है, और यहाँ पर जो है टीकोइक अम्ल जो है क्या होता है, अनुपस्थित होता है। क्या होता है लाडलो, अनुपस्थित होता है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद यहाँ पर यदि बात करें तो कोष्ठा भित्ति में क्या है, लिपिड बहुत कम होते हैं। यहाँ पर लिख सकते हैं कोष्ठा भित्ति में, चलो अगले पेज पर लिख देते हैं, आप ये लिखो, अगले पेज पर लिखेंगे, लिख लिया आपने, चलो अगले पेज पर है ना, वही Gram पॉजिटिव और Gram नेगेटिव, है ना, क्लियर है। चलिए अब इसमें जो है बिंदु लिखते हैं पांचवा, कोशिका भित्ति में लिपिड बहुत कम मात्रा में, कोशिका भित्ति में लिपिड बहुत कम मात्रा में, कोशिका भित्ति में जो लिपिड हैं वो क्या है, बहुत कम मात्रा में होते हैं। और यहाँ पर जो है हम कह सकते हैं लिपिड अधिक मात्रा में, लिपिड अधिक मात्रा में, लिपिड क्या है, अधिक मात्रा में होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। फिर जो रोगजनक होते हैं, मतलब जीवाणु जो सबसे ज़्यादा रोगजनक तो ये होते हैं, और ये जो Gram पॉजिटिव होते हैं ये आ, कम होते हैं, मतलब जो है ये कम बीमारी पैदा करते हैं, ये ये ज़्यादा हैं, मतलब ये बहुत ज़्यादा संख्या में हैं ये जीवाणु जो बहुत ज़्यादा बीमारी पैदा करते हैं। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं बहुत कम पादप रोगजनक जीवाणु, बहुत कम पादप रोगजनक जीवाणु बहुत कम पादप रोगजनक जीवाणु इस समूह से संबंधित हैं, इस समूह से संबंधित हैं, इस समूह से संबंधित हैं। क्लियर है भाई यहाँ तक? बहुत कम पादप रोगजनक जीवाणु इस समूह से संबंधित हैं। और यहाँ पर हम लिखेंगे अधिकांश अधिकांश पादप रोगजनक जीवाणु, अधिकांश पादप रोग जनक जीवाणु, अधिकांश पादप रोगजनक जीवाणु मतलब अधिकांश पादप रोगजनक जीवाणु मतलब जो पादपों में रोग फैलाते हैं, Gram नेगेटिव हैं, जीवाणु Gram नेगेटिव है। अधिकांश पादप रोगजनक जीवाणु जो रोग फैलाते हैं वो कौन से हैं? Gram नेगेटिव हैं। अब यहाँ से उदाहरण आपसे पूछा जा सकता है, उदाहरण जो आपसे एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, Gram पॉजिटिव, Gram पॉजिटिव के उदाहरण क्या हैं? क्लेवी वेक्टर क्या है? क्लेवी वेक्टर जो है इसका उदाहरण है। उसके बाद स्ट्रेप्टोमाइसीज है, स्ट्रेप्टोमाइसीज, क्लेवी वेक्टर, स्ट्रेप्टोमाइसीज जो है इसका उदाहरण है। इसके अलावा जैसे बेसिलस है, बेसिलस आदि, बेसिलस आदि। तो याद रखना है क्लेवी क्लेवी वेक्टर, स्ट्रेप्टोमाइसीज, बेसिलस आदि। और यहाँ पर जो है उदाहरणों की बात करें तो यहाँ पर जो है उदाहरण की बात करें तो जेंथोमोनास, जेंथोमोनास, जेंथोमोनास है, स्यूडोमोनास है, स्यूडोमोनास, जेंथोमोनास है, स्यूडोमोनास है और इरविनिया, इरविनिया आदि। याद रखना है ये इसका अंतर होता है, याद याद रखना। तो ध्यान रखना है क्या क्या भाई लिखें, आप वीडियो पॉज करें और लिखें। देखिए क्या अंतर बताए थे, एक बार देख लेते हैं। कोष्ठा भित्ति जो है Gram पॉजिटिव की कोष्ठा भित्ति मोटी होती है, इनकी पतली होती है। मोटी भित्ति है इसका मतलब एकल भित्ति ही सफिशिएंट है। जब भित्ति मोटी है तो अकेली काफी है। यहाँ पर भित्ति पतली होती है तो इसलिए दो भित्तियों की आवश्यकता है। ऐसे याद रखने के लिए मैं बता रहा हूँ। Gram पॉजिटिव में जो कोष्ठा भित्ति होती है उसमें पेप्टिडोग्लाइकेन और म्यूरिन क्या होते हैं, अधिक मात्रा में होते हैं। Gram नेगेटिव में जो है कम मात्रा में होते हैं। Gram पॉजिटिव में जो है टीटॉइड अम्ल जो है उपस्थित होता है, Gram नेगेटिव में टीटॉइड अम्ल क्या होता है, अनुपस्थित होता है। Gram पॉजिटिव में कोष्ठा भित्ति में लिपिड बहुत कम मात्रा में और यहाँ पर लिपिड जो है अधिक मात्रा में होता है।
Gram पॉजिटिव, बहुत कम ही Gram पॉजिटिव bacteria हैं जो रोग फैलाते हैं, जबकि जो अधिकांश bacteria जो रोग फैलाते हैं वो कौन से हैं? Gram नेगेटिव। अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए कि कौन से हैं अधिकांश bacteria कौन से हैं जो रोग फैलाते हैं, तो Gram नेगेटिव हैं। उदाहरण आप देख सकते हैं Gram पॉजिटिव के क्लेवीबैक्टर, स्ट्रेप्टोमाइसिस, बेसिलस, यहाँ पर देखो जेंथोमोनास, सीडोमोनास, इरविनिया। क्लियर है भाई यहाँ तक? तो इसको आप लिखें। और यदि आप नए हैं चैनल पर तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हो जाएं। व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होने के लिए आपको क्या करना है, आपको 9993474981 इस नंबर पर आपको क्या करना है, मैसेज, मैसेज व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होने के लिए पर मैसेज करें, है ना, ये याद रखें, यहाँ पर मैसेज करें, जो है आप लिख देना 12th agriculture, है ना, ये आप लिख देना, मैं समझ जाऊंगा आपको ग्रुप में ऐड करना है। क्लियर है? वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को जो है सब्सक्राइब करें प्यारे विद्यार्थियों। चलिए, thank you so much, subscribe करने के लिए, लाइक करने के लिए आपका बहुत बहुत आभार।